Problem oriented thinking versus solution oriented thinking, इसके बारे में बातचीत करूंगा। क्या होता है कि हमारे आजू बाजू में जो लोग रहते हैं उसमें से काफ़ी लोग एंग्जाइटी वाले रहते हैं, एंग्जाइटी न्यूरोसिस है, उनको चिंता है, बहुत फिक्र है, या depression है उनको, या phobia है। काफ़ी लोगों की thinking ऐसी रहती है कि वो हरदम प्रॉब्लम से तैयार करते रहते हैं और उनको लगता है कि सब तरह प्रॉब्लम्स ही है, उनके पास में कोई Solution नहीं है। वो प्रॉब्लम्स तैयार करेंगे और Solution आपके पास में आएंगे मांगने के लिए कि ऐसा प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, क्या करना, ऐसा करना, वैसा करना। पत्नी समझो है तो वो पति के पास में प्रॉब्लम लेके जाएंगे कि ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। तो ये जो प्रॉब्लम ओरिएंटेड thinking जो है, तो ये लोगों को जहाँ वहाँ प्रॉब्लम ही दिखाई देते, जहाँ वहाँ चिंता ही दिखाई देती है। छोटा एक एग्जाम्पल देना है तो समझो बच्चा घर में लेट आया, आठ बजे आने वाला था, अभी साढ़े आठ हो गए, अभी आए नहीं। तो ये प्रॉब्लम ओरिएंटेड जो लोग हैं वो क्या सोचते हैं, अभी कैसा होगा, ये आया क्यों नहीं, एक्सीडेंट नहीं हुआ, आधा घंटा लेट हुआ, ये कुछ प्रॉब्लम तो नहीं, मतलब कोई प्रॉब्लम में तो फंसा नहीं है, या कोई गलत संगत में तो लगा नहीं है, ये कोई नशा विशा तो नहीं करता होगा, मतलब चालू। ये लोग खुद से बात करेंगे, खुद से बात करते करते ये उन thinking में इतने चले जाएंगे अंदर और उनको जहाँ वहाँ चिंता दिखेंगे, प्रॉब्लम दिखेंगे और उसका कुछ नहीं है, फिर वो डिस्टर्ब होंगे, समझता नहीं उनको क्या करना है तो, और फिर उनको ज़रूरत पड़ेगी कोई psychiatrist की, कोई काउंसलर की या कोई ट्रीटमेंट की। दूसरे जो लोग हैं वो है Solution ओरिएंटेड लोग। Solution बोलते ठीक है ये प्रॉब्लम है, चलो डायबिटीज़ हो चुका है, चलो ये प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ है, अब इसका Solution क्या है बताओ। और वो Solution ढूंढने लग जाएंगे, Solution ढूंढेंगे और वो Solution के लिए एक्शन लेंगे। पहला जो कैटेगरी है उसमें क्या है, वो Solution ढूंढेंगे नहीं, प्रॉब्लम्स है, एक्शन लेंगे नहीं। दूसरा ग्रुप जो है वो बोलेंगे ठीक है प्रॉब्लम है, समझ में आ गया, उसको एक्नॉलेज करो कि ये प्रॉब्लम है और अभी Solution ढूंढो और Solution में देखो क्या संभव है। और Solution ढूंढो मतलब एक्शन लेनी पड़ेगी, Solution ढूंढो मतलब जिम्मेवारी लेनी पड़ेगी। तो जिम्मेवारी लो, एक्शन करो, एक्शन इनिशिएट करो, एक्शन कंप्लीट करो, उसमें जो भी कुछ करना है वो करो, लोगों को मिलो, वो प्रॉब्लम सॉल्व करो। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो नेचुरली फिर depression, anxiety, phobia, panic attacks ये तो आएंगे नहीं, और बाकी चिंता, tension, हेडेक, स्ट्रेस वो भी रहेगा नहीं, और लोग एकदम फ्री रहेंगे क्योंकि उनको मालूम है कि life is full of problems, ज़िंदगी जो है ये ज़िंदगी में प्रॉब्लम तो आने वाली ही है।
मैं कैसा पावरफुल हूँ या मैं कैसा पावरफुल हो जाऊंगा जिससे ये जो आने वाले प्रॉब्लम है उसको मैं डील कर सकूं। ऐसा हो सकता है कि नहीं नहीं अभी प्रॉब्लम सब छुड़वा दो, सब प्रॉब्लम छुट गए तो अभी इसके बाद में ज़िंदगी आराम से जीऊँगा, ऐसा होने वाला है? बिल्कुल ही नहीं। ज़िंदगी में एक प्रॉब्लम हो गया तो दूसरा, दूसरा हो गया तो तीसरा, तीसरा हो गया तो चौथा, तो प्रॉब्लम आपके ऊपर ज़िंदगी की फेंकते जाएगी। ये ज़िंदगी आपके ऊपर प्रॉब्लम फेंकेंगी। आपको क्या करना है कि जो प्रॉब्लम आ रहा है उसको डील करना होगा, प्रॉब्लम को एक्नॉलेज करना होगा, प्रॉब्लम को लेके नहीं बैठना है, Problem Oriented Thinking को लेके विचार करते नहीं जाने का है। क्योंकि Problem Oriented Thinking क्या करता है, वो आपसे बात करेगा, मतलब आप ही आपसे बात करते हो, आप ही अपने मन में विचार करते रहते हो और उसमें परेशान होते रहते हो। Solution ओरिएंटेड Thinking क्या करता है कि ठीक है ये प्रॉब्लम है और इसका Solution ये है, ऐसा विचार करेगा। तो ये प्रॉब्लम आएंगे, प्रॉब्लम ओरिएंटेड ना रहते हुए प्रॉब्लम Solution थिंकर बनेंगे आप, तो आपका लाइफ रिलैक्स रहेगा, स्ट्रेस फ्री रहेगा, लाइफ एंजॉय कर सकेंगे। Thank you very much.